खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
सोनभद्र घटना से जुड़ी हुई बड़ी खबर, जहाँ पर 10 लोगों की हत्या कर दी गई थी जमीन कब्जाने के विवाद में। उस गाँव में, उम्भा गाँव में, जहाँ के ये सभी पीड़ित थे, वहाँ पर उनके परिजनों को, जो उनके रिश्तेदार हैं, उनको भी नहीं जाने दिया जा रहा है प्रशासन की तरफ से। फिलहाल नेताओं को तो रोका ही जा रहा है, लेकिन उम्भा गाँव में पीड़ितों के भी जाने की मनाही है। उनके पर जिनके लोग मरे उनके रिश्तेदारों को भी रोका जा रहा है ताकि वो भी गाँव में ना पहुँच पाए, उन परिवारों तक ना पहुँच पाए। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं, उम्भा गाँव में पीड़ितों के परिवारों तक उनके परिजनों को, रिश्तेदारों को भी जाने से रोका जा रहा है। ये एक बड़ा सवाल है, बार बार हम आपको बता रहे हैं, लगातार कांग्रेस की तरफ से सवाल उठाए जा रहे हैं और इस बीच जो जानकारी आ रही है, उम्भा गाँव में पीड़ितों के परिवार वालों को ही, रिश्तेदारों को ही जाने से रोका जा रहा है। आखिर वहां हुआ क्या था, एक बार पहले वो भी आपको बता देते हैं, वो जान लीजिए कि आखिर सोनभद्र के उम्भा गांव में क्या हुआ था। 17 जुलाई को उम्भा गांव में जमीन कब्जाने को लेकर नरसंहार हुआ था, जिसमें 10 लोगों की हत्या कर दी गई थी। 10 गोंड आदिवासियों की वहां पर गोली मारकर हत्या कर दी गई, 28 लोग जख्मी हुए थे। ग्राम प्रधान यज्ञदत्त और उसके समर्थकों पर गोली चलाने का आरोप है। आरोप है कि ग्राम प्रधान अपने साथ लोगों को लेकर पहुंचा। ग्राम प्रधान ने एक आईएएस अधिकारी से 100 बीघा जमीन खरीदी थी। उस जमीन पर ये आदिवासी किसानी करते थे और जमीन कब्जा करने को लेकर 32 ट्रैक्टरों में सवार होकर लोग वहां पहुंचे और जब आदिवासियों ने विरोध किया तो अंधाधुंध उन पर गोली चला दी गई और 10 आदिवासियों की वहां पर हत्या कर दी गई। मुख्य आरोपी यज्ञदत्त समेत 29 लोग गिरफ्तार कर लिए गए हैं। गोरवाल के सीईओ, एसडीएम समेत 4 अधिकारी सस्पेंड कर दिए गए हैं और उसके बाद से इस पूरे मामले में राजनीति गरमाई हुई है। सीएम योगी ने अपर मुख्य सचिव राजस्व को जांच का जिम्मा, जिम्मा भी सौंप दिया है और अब वहां पर जानकारी आ रही है कि उम्भा गांव में जिन आदिवासियों की मौत हुई है, जिनकी हत्या की गई है, वहां पर उनके रिश्तेदारों को भी फिलहाल नहीं जाने दिया जा रहा है।